नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल पे एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों मैं आपका दोस्त धुपन गुप्ता एक बार फिर से आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ एक और नया वीडियो। जैसा कि मैं आप लोगों से वादा किया था कि मार्केटिंग में हेल्प करने के लिए मैं आपको बोला था कि एक ऐसा प्लान आपको बताऊंगा जिसके बिना किसी भी बिजनेस का मार्केटिंग अधूरा है। भाई लोग, आप लोगों में मुझे लगता है कि कमी कहीं ना कहीं है। सब लोग बिजनेस करने में तो इंटरेस्टेड है, लेकिन उसको जो चलाने के लिए सबसे ज़रूरत का चीज़ होता है मार्केटिंग, वो आप लोग सीखने में इच्छुक नहीं है। मुझे ऐसा लगता है। आप मेरे वीडियो से नहीं, कहीं और से भी सीखिए। जिनको भी मार्केटिंग का नॉलेज है उनसे आप ज़रूर डिस्कस करिए और अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए क्या स्ट्रेटजी बनाना चाहिए वो आप लोग ज़रूर बनाइए, क्योंकि किसी भी दुनिया के बिजनेस आप खोल लेंगे, बिना मार्केटिंग प्लान का आपका बिजनेस नहीं चलेगा। इस बात को आप लिख के मेरे से ले लो या फिर आप खुद लिख लीजिए कि हाँ उन्होंने ऐसा कहा था। आप कोई भी जो भी छोटे-छोटे बिजनेस है या बड़े बिजनेस हैं, उन सब में आज एक नेक्स्ट लेवल की मार्केटिंग हो रही है। अगर आप मार्केटिंग प्लान को नहीं समझेंगे तो बिल्कुल ही समझ लीजिए कि बिजनेस चलाना मतलब नामुमकिन ही, एकदम नामुमकिन सा ही समझ लीजिए, नामुमकिन के बराबर कह सकते हैं। हो सकता है कुछ लोगों का रिसोर्स वगैरह जान पहचान की वजह से अगर चल जाए अलग बात है, अदरवाइज sales के इंडस्ट्री में तो आपका काम नहीं चलने वाला। अगर आप किसी भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को लगाते हैं तो वहाँ sales इंपॉर्टेंट है, तो फिर वहाँ आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। तो इन सारे मार्केटिंग स्ट्रेटजी में एक बहुत बड़ा स्ट्रेटजी है, उसी के बारे में हम आज बात करने के लिए आप लोगों के साथ आए हैं। तो चलिए हम बताते हैं उस वर्ड को। sales एंड मार्केटिंग का जो नियम है उसमें एक वर्ड के बिना सारा sales एंड मार्केटिंग फेल कर जाता है। वो वर्ड है follow up. Follow up, follow up वो वर्ड है जिसके बिना हम कितना भी कुछ कर ले लेकिन हमारा सेल नहीं बढ़ेगा। अब follow-up से हम लोग क्या समझते हैं? देखिए, follow-up का सिंपल मीनिंग मैं ये कह दूं कि कस्टमर से उनके बताए गए समय के अनु-, अनुसार आप उनसे मिलिए और बातें करिए। ये सिंपल मीनिंग है follow-up का। और follow-up के बिना आप समझ लीजिए कि किसी जगह से sales लाना बहुत मुश्किल होता है। अब आपको follow-up का नियम समझाते हैं। आप किसी भी अपने कस्टमर के पास, जो भी जिस बिजनेस में आप हैं उसके लिए आप अपने कस्टमर के पास गए, आप उनके उन्हें पास गए और उनसे मिले। अब वो अपना काम कर रहे हैं मान के चलिए, या फिर कहीं जा रहे हैं जल्दी में, आपने मिला और बताया कि भैया सो हम ये प्रोडक्ट बनाते हैं, आपके समक्ष अपना प्रोडक्ट दिखाएंगे आप। वो जल्दी जल्दी में देखा और बंदा निकल गया, वो आदमी वहाँ से चला गया। आपको बोला कि आप मंडे को आ जाइए।
आप फिर मंडे को गए, आप सेकेंड टाइम जब गए तो आप उसे सेकेंड follow-up बोलेंगे, ठीक है। आप उनके पास सेकेंड follow-up लेने के लिए गए और वो उस समय आप फॉलो उनके यहाँ बहुत ज़्यादा कस्टमर था, वो बिजी थे, आप जो है अपना बात बताए जा रहे हैं लेकिन वो सुन नहीं पा रहे हैं, हाँ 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 करके, और उसके बाद वो आपको बोलेंगे कि ठीक है आप ऐसा कीजिए अगले दिन आइए, अभी मैं थोड़ा व्यस्त हूँ। आप फिर जो है वहाँ से चले जाइएगा, फिर थर्ड follow-up में जाइएगा और थर्ड follow-up में जाने के बाद आप वहाँ जाइएगा और बोलिएगा कि भैया आपने बोला था कि मुझे इतना तारीख को आने के लिए मैं आया हूँ, और वो आदमी का मतलब समझ लीजिए कि कुछ ऐसा हालात हो या फिर उस समय भी वो फ्री नहीं हो, वो किसी और काम में व्यस्त हो या फिर कहीं ज़रूरी बातों की वजह से निकल रहा हो या फिर उन, उनके परिवार में कोई परेशानी हो गया हो या फिर ज़रूरी मीटिंग में हो, चाहे कुछ भी हो, कोई अपना डील क्लोज कर रहे होंगे वो, उस कंडीशन में आपने फिर बोला और उन्होंने फिर आपको नज़रअंदाज किया और बोला कि ऐसा कीजिए आप बाद में आइए, अभी हम फ्री नहीं हैं। तो आपने फोर्थ follow-up ले लिया। अब आप क्या सोचेंगे अपने मन में कि ये आदमी मुझे बेवकूफ़ बना रहा है, इसे हमारे साथ बिजनेस नहीं करना है और ये झूठ मूठ का मेरा टाइम पास कर रहा है। तो देखिए वो आपके साथ ये परेशानी आएगी, किसी भी मार्केटिंग में है तो आपको ये परेशानी आएगी, ये हम मान के चलते हैं, क्योंकि कस्टमर का नेचर ही ऐसा होता है कि आपको जल्दी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो हम उसको follow-up नहीं बोलेंगे। आपने चार अटेम्प्ट ली लेकिन चार में से एक भी follow-up वो काम का नहीं है, दोनों कट, साढ़े चारों कट। follow-up का मेन मीनिंग हुआ कि एक प्रॉपर तरीके से कस्टमर आपको दस या पाँच मिनट दे, उसके बाद आप अपना सारा बात उनको समझाएं ढंग से कि हम यहाँ से आए हैं, हम ये प्रोडक्ट बनाते हैं, हम आपके साथ ऐसे ऐसे डील करना चाहते हैं, हमारे पास ये स्कीम है, आप जो भी स्कीम डेवलप कर रहे हैं, सारा चीज़ उनको समझाए। अगर वो अच्छी तरह से समझ लिए तब अगर हमारे साथ बिजनेस नहीं करना चाहते हैं तो आप जो है अपने बोल सकते हैं कि वो हमारे साथ नहीं जुड़ रहे हैं। लेकिन आपने जब तक उन्हें अपना सारा बात बताया ही नहीं और नज़रअंदाज टाइम की वजह से किसी वजह से अगर वो नहीं जुड़ रहे हैं तो और अपने दिमाग में आप खुद ही सोच लिए कि नहीं ये आदमी मेरे साथ बिजनेस नहीं करेगा, तो वो follow-up का सही तरीका नहीं है। अब follow-up का सही तरीका मैं आपको बताता हूँ। किसी भी कस्टमर के पास गए, उन्होंने <clears throat> उनसे पहले तो रिस्पेक्ट से बात करिए, उनसे उनका हाल समाचार पूछिए, उसके बाद अपना बात आप बताइए कि हाँ क्या है। अगर वो सुनने में उस समय इच्छुक है तो ठीक है, अदरवाइज आप उन्हें बोलिए कि पहले आप अपना कस्टमर डील कर लीजिए, मैं फिर कभी आ जाऊंगा, आप सर बता दीजिए कि किस टाइम में आए। उनसे उनको ये लगेगा कि इस आदमी को मेरे बिजनेस का बहुत ज़्यादा चिंता है, और ये होना भी चाहिए क्योंकि आपका कस्टमर अगर कमाएगा नहीं तो आपको फिर कहाँ से देगा। ये पहला रूल है। तो पहले आप उनको बोलिए कि आप अपने कस्टमर से डील कर लीजिए, या तो तब तक आप उनके दुकान के बाहर वेट कर लीजिए, या फिर उनके साथ बैठ जाइए, उनका कुछ हेल्प करा दीजिए। उससे क्या होगा कि आपका रिलेशन अच्छा बनेगा। तो फर्स्ट follow-up में दो एक घंटे में ज़रूर आपको दस मिनट वो टाइम मिल जाएगा जब आपके कस्टमर को आप अपना बात समझा पाएंगे। तो ये पहला रूल समझ गया। अब बात करते हैं दूसरा रूल। अगर आपके पहले रूल में कस्टमर को आपने अपना सारा डिटेल नहीं बता पाया तो आप उनसे इतना ज़रूर पूछ लिए कि सर मैं आपसे कब बात करूं या फिर आपको फ़ोन कब करूं, आप कब फ्री होंगे। उन्होंने जिस डेट को बताया, मंडे, मंडे को दस बजे या मंडे को बारह बजे, आप एग्जैक्ट सेम डेट में जाइए, क्योंकि आपकी पंक्चुअलिटी मतलब आप कितने अपने समय के पाबंद हैं, इससे आपका सामने वाला पर्सनल पर्सनैलिटी जज करता है कि ये इंसान कितना सशक्त और सच्चा है, आप ये कितना अपने बिजनेस के प्रति एकाग्र है, उससे आपकी टेस्टिंग होती है। और सब कस्टमर अपने हिसाब से ये चीज़ करते हैं। तो आप एकदम सही समय से उनके पास फ़ोन करिए या फिर उनसे मिलिए, वो आपका सेकेंड follow-up हो जाएगा। फिर थर्ड follow-up वैसे उनके दिए हुए हैं, आप कम से कम पाँच follow-up लीजिए, जब तक कि पूरी पूर्ण तरीके से पांच follow-up जिन जिसमें आपका बार बार मीटिंग हो, उनसे बात हो, क्यों नहीं लेना चाहते, उनकी प्रॉब्लम को सुनिए, अपने बेनिफिट्स, उनकी बेनिफिट्स की बात करिए कि आप आपके साथ वो जुड़ते हैं तो आप कैसे उनको फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। तो जो फैक्ट पांच follow-up है वो आप करिए, तब आपका sales ज़रूर इंक्रीज होगा, बढ़ेगा। दूसरा चीज़ है, एक छोटा छोटा सा नुस्खा मैं आपको एक शेयर करना चाहता हूँ। ये मेरा follow-up इस तरीके से है और follow-up के दौरान क्या करिए कि आज सेम डे में जो मेरे बॉस है, ठीक है ना, उन्होंने एक चीज़ बताया था कि देखिए किसी भी कस्टमर जो जिनसे आप जुड़ते हैं, ठीक है, तो उनसे उनका डेटा आप लेते हैं, उनका नाम, नंबर, मोबाइल नंबर, तो आप उनसे उनका डेट ऑफ बर्थ भी पूछ लीजिए। सर आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है सर? तो पहले तो उन्हें थोड़ा सा अटपटा सा लगेगा, लेकिन आप उन्हें बताइए कि नहीं सर मैं मतलब मैं अपने लेवल से काम करना चाहता हूँ, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ, और लोग बताएंगे, ठीक है ना, और वो बताएंगे आपको, उसको आप डायरी में नोट कर लीजिए। अगर कस्टमर मैरिड है तो उनसे उनकी मैरिज एनिवर्सरी पूछ लीजिए। और एक डेटाबेस या फिर आज के टाइम में सबके पास मोबाइल है, मोबाइल फ़ोन है, उसमें आप लगाइए और उनके डेट ऑफ बर्थ या उनकी मैरिज एनिवर्सरी या फिर उनके बच्चों की डेट ऑफ बर्थ किसी भी दिन उन्हें फ़ोन करके या फिर मैसेज एक डाल दीजिए कि हाँ मैं फ़लाने इंडस्ट्री से या फिर फ़लाने जगह से मैं, आप अपना नाम के साथ बेस्ट रिगार्ड करके उनको एक मैसेज भेजिए, happy birthday, happy marriage anniversary. उससे क्या होगा, कस्टमर का कनेक्टिविटी आपसे बढ़ेगा, लॉयलिटी बढ़ेगा। तो एक सब इससे क्या होता है ना, कस्टमर को ये सब चीज़ें अच्छी लगती है। आपको सुनने में थोड़ा सा अजीब लगता होगा, अटपटा सा लगता होगा, लेकिन विश्वास कीजिए जिस कंपनी में हम काम करते हैं वो एक मल्टीनेशनल कंपनी है और बहुत बड़े लेवल पे है। और हम लोग एक से एक स्ट्रेटजी लगाते हैं और कस्टमर को बहुत अच्छे तरीके से अपने साथ कनेक्ट करते हैं।
आज आपको मेरे चेहरे पे काफ़ी स्ट्रेस दिख रहा होगा, आप लोग देखेंगे तो। अभी बज रही है लगभग साढ़े नौ रात के, मैं आप लोगों के लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ। क्योंकि कायदे से आज मुझे अपनी जो मेरी बिजनेस है उसमें दिन भर काम करना था। संडे को मैं वहाँ दिन भर काम करता हूँ, लेकिन चूँकि मैं अपने जॉब में अभी टारगेट को अचीव नहीं कर पाया हूँ, मेरा रूल होता है कि जो भी मेरे महीने भर का टारगेट है वो मैं पाँच से दस तारीख तक अचीव कर लेता हूँ, लेकिन आज तक मतलब अब दस तारीख आने वाला है, आज सात तारीख समझिए कि हो गया, तो तीन दिन में मुझे अपनी पूरी टारगेट अचीव करनी है। तो आज मैंने छुट्टी नहीं मारी अपने संडे से, <clears throat> संडे के दिन को भी मैंने ड्यूटी गया, मैं ड्यूटी गया हूँ। आज मैं समस्तीपुर गया हुआ था, बहुत लोगों को पता होगा समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट बिहार में है, वहाँ का एक ताजपुर है, वहाँ पे हम लोग का प्लांट है। तो वहाँ पे sales बहुत डाउन चल रहा था, तो उसको इंक्रीज करने के लिए हम लोग वहाँ गए थे। उसी के दरमियान अपने बॉस से मैं कैसे इस चीज़ों को हैंडल करूँ जब डिस्कस कर रहा था, तो उन्होंने बताया कि कैसे कस्टमर को कनेक्टिविटी, तो हर हम लोग हर रोज़ किसी न किसी थ्रू कहीं ना कहीं से सुनते रहते हैं और उस चीज़ों को सीखते हैं। मार्केटिंग ही एक ऐसा चीज़ है जब आपको लगेगा कि मैं अभी भी पूर्ण रूप से नहीं सीख पाया हूँ। मैं हर रोज़ कहीं ना कहीं दो दो कस्टमर के जब मैं बैठता हूँ तो दो बातें उनसे सीखता हूँ और फिर आप लोगों को भी सोचता हूँ कि आप लोग भी सीखिए, सीखने की कोई उम्र नहीं होती है सर, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जितना आप ध्यान प्रोडक्शन पे देते हैं उतना ध्यान आप अपने कस्टमर के follow-up पर दीजिए, मार्केटिंग पर दीजिए, sales स्ट्रेटजी बनाने पर दीजिए, आपका बिजनेस तभी अच्छा ग्रो कर पाएगा। हर इंडस्ट्री को आज sales की ज़रूरत है और विश्वास कीजिए जब आप एक अच्छे तरीके का सेल्समैन बन जाएंगे ना, तो sales से ज़्यादा मज़ा भी किसी बिजनेस में नहीं आता, किसी भी प्रोफेशन में नहीं है। मैं जब ज्वाइन किया था एज ए sales इस कंपनी में, मुझे काफ़ी डर लगता था, लेकिन आज वही वो दिन है जब मुझे बिल्कुल ही डर नहीं लगता। स्ट्रेस तो होता है जब टारगेट अचीव नहीं होता, लेकिन मुझे उस टारगेट को अचीव करने में जो किक मिलता है ना, वो चैलेंज मैं एक्सेप्ट करता हूँ ना, उससे मुझे इतना मज़ा आता है जिसे मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। मैं रात को दो बजे तक जगता हूँ। कल भी एक भाई साहब से दो बजे रात को <laughs> मेरी चैट हुई थी व्हाट्सअप पे अपने बिजनेस के रिगार्डिंग, और मैंने अपना ऑफिस का काम ख़त्म करने के बाद उनसे बात करी थी जब मैं बेड पे सोने जा रहा था। तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि अभी भी दो बजे रात तक कोई आदमी बंदा है जो इस बारे में भी सोच रहा है। तो आप लोग मेहनत करिए, मेहनत करने का कोई समय नहीं होता, दिन रात सब एक बराबर है। आप कितना मेहनत करते हैं, आप अपने टाइम को कितना प्रोडक्ट प्रोडक्टिव बनाते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। तो ये मेरा छोटा सा सुझाव था। वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, तो आप लोग पूरा देखेंगे नहीं, मुझे तो पता है, लेकिन अगर यहाँ तक आप देख लिए हैं तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर अच्छा लगा है तो, और चैनल को सब्सक्राइब करके रेड बटन दबा के नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, क्योंकि जितने भी बिजनेस से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, sales से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, मैं आप लोग उस पर वीडियो बनाकर सोल्यूशन देता हूँ। अगर आप लोगों को किसी मोड़ पे लगे कि मेरी आपको ज़रूरत है sales में या फिर किसी और चीज़ में, यहाँ मेरा नंबर आ रहा है, इस पर आप call करिए, मेरे से बात करिए, मैं आपका call लेता हूँ या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, मैं वहाँ पे बात करूँगा, आपका प्रॉब्लम का सोल्यूशन देने का कोशिश करूँगा। तो चलिए ज़्यादा वीडियो को लंबा ना करते हुए वीडियो को ख़त्म करना चाहता हूँ। और जो लोग हमारे अभी तक सब्सक्राइबर बने हैं उनको मैं एक बार धन्यवाद करता हूँ, प्रणाम करता हूँ कि आप लोगों ने हमें ज्वाइन किया, हमारे चैनल को ज्वाइन किया, अपने परिवार को बढ़ाया है। इसके लिए मैं दिल से आभारी हूँ आपका। बहुत जल्द ही हमारा परिवार एक बड़े परिवार में बदल जाएगा, मुझे ऐसा लग रहा है। आप लोगों का सपोर्ट रहा और आप लोग अच्छा सपोर्ट कर भी रहे हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में कोई और नया प्लान है स्टडी बनाकर। अगर आप चाहते हैं कि किसी मैटर पे मैं आपके लिए वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर छोड़ सकते हैं अपना कमेंट, या फिर व्हाट्सएप पर आकर आप कमेंट लिख सकते हैं, ये मुझे मैसेज कर सकते हैं, या फिर किसी भी माध्यम से आप मुझे बताएंगे, मैं उस पर वीडियो बना करके आप लोगों को सॉल्व करने का कोशिश करूँगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, सत श्री अकाल।
Heaven just knows what it was. Will I go back to the place where I belong?